Hello students, welcome again in my channel VIJAY SIR NURSING CLASSES। Dear students, आज की इस क्लास में हम बात करेंगे आपका orchitis के बारे में। फर्स्ट हम बात करते हैं आपका orchitis is the disease of the male reproductive system. Dear students, जो हमारा orchitis है एक हमारे मेल reproductive सिस्टम की डिजीज है। And orchitis is an inflammation of the testis. It may be unilateral और bilateral and usually cause by the invasion of the bacteria and virus. और डियर स्टूडेंट्स, जो orchitis होता है इसमें हमारे जो टेस्टिस होते हैं या जो टेस्टिकल्स होते हैं उसमें हमारा इन्फ्लामेशन हो जाता है और जो इन्फ्लामेशन होगा हमारा यूनिलेटरल और बायलेटरल हो सकता है। जैसे कि आप जानते ही होंगे जो हमारे टेस्टिस होते हैं दो होते हैं, एक हमारा होता है राइट टेस्टिस, एक होता है हमारा लेफ्ट टेस्टिस। हो सकता है जो इन्फ्लामेशन हो हमारा वन साइड हो, हो सकता है आपका दोनों जो आपके टेस्टिस होते हैं उसमें आपका इन्फ्लामेशन हो सकता है। और मोस्टली जो भी हमारा orchitis है ये मोस्टली हमारा जो बैक्टीरिया जो और जो वायरसेस होते हैं इसके थ्रू डेवलप हो जाता है। And it is usually accompanied by the epididymitis, ठीक है। और ये जो आपका एपिडिडाइमिस होता है मोस्टली जब इसमें आपका इन्फ्लामेशन हो जाता है, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं आपका एपिडिडाइमाइटिस। और जो एपिडिडाइमाइटिस होता है इसके थ्रू भी हमारा जो orchitis होता है ये डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपका रिस्क फैक्टर के बारे में। जो हमारा फर्स्ट रिस्क फैक्टर है आपका वो है आपका infection of the urinary tract. यानी जब कोई पेशेंट होता है उसकी जो यूरिनरी ट्रैक्ट होता है उसमें हमारा इन्फेक्शन हो जाता है या इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसके थ्रू भी आपका ये डेवलप होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा कॉज जो रिस्क फैक्टर है सॉरी, तो वो आपका प्रोस्टाइटिस। और मान लो कोई पेशेंट है उसको आपका प्रोस्टाइटिस हमारा डेवलप हुआ है, जैसे आप इमेज देख सकते हैं यह डियर स्टूडेंट्स, ये हमारा एक नॉर्मल प्रोस्टेट ग्लैंड की इमेज है, ठीक है, जिसमें आपका जो प्रोस्टेट ग्लैंड होता है, हमारा जो यूरिनरी ब्लैडर होता है और जो यूरेथ्रा होता है उसके यहाँ पर लोकेटेड रहता है। बाय the वे हमारा जो आपका प्रोस्टेट ग्लैंड होता है इसमें आपका इन्फ्लामेशन हो जाता है। जब भी हमारा जो प्रोस्टेट ग्लैंड होता है इसमें हमारा जब इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसको हम प्रोस्टाइटिस बोलते हैं। अगर इसमें हमारा इन्फ्लामेशन हो गया इसके थ्रू भी हमारा orchitis डेवलप हो सकता है। जो हमारा नेक्स्ट कॉज है वो है आपका pre existing history of the epididymitis. मान लो कोई पेशेंट है उसकी पहले से हमारी हिस्ट्री है एपिडिडाइमाइटिस की, तो उस पेशेंट में भी हमारा आपका orchitis डेवलप हो सकता है। पेशेंट जैसे आप देख सकते हैं जो ये इमेज है इसमें पेशेंट को आपका एपिडिडाइमाइटिस हो चुका है। और ये जब भी हमारा जो ये वाला एरिया है इसको हम बोलते हैं आपका एपिडिडाइमिस, और जब भी इसमें हमारा क्या होगा इन्फ्लामेशन हो जाता है तो उसको बोलते हैं हम एपिडिडाइमाइटिस। इसके थ्रू आपका मोस्टली जो आपका orchitis है वो डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं जो नेक्स्ट रिस्क फैक्टर है वो है आपका अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल कॉन्टैक्ट। मान लो कोई पर्सन है वो हमारा कोई दूसरे पर्सन से अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल कॉन्टैक्ट रख रहा है तो उसके थ्रू भी हो सकता है। हो सकता है कि जो दूसरा पर्सन है जिसे हम सेक्सुअल कॉन्टैक्ट रख रहे हैं, इंटरकोर्स कर रहे हैं, तो उसमें हमारा कोई इन्फेक्शन हो, हो सकता है उसको आपका एस टी आई हो, यानी यूरिनरी जो ट्रांसमिट जो इन्फेक्शन है वो आपका उसमें प्रेजेंट होगा, तो जो हमारा दूसरा पार्टनर उसमें ये चीज़ डेवलप हो सकता है। जो हमारा नेक्स्ट जो आपका रिस्क फैक्टर है वो है आपका मल्टीपल सेक्सुअल पार्ट, पार्टनर्स, ठीक है। मान लो कोई पर्सन है वो मल्टीपल हमारा सेक्सुअल जो पार्टनर्स है वो रखता है और उनके साथ कॉन्टैक्ट रखता है, तो उनमें भी ये चीज़ डेवलप हो सकता है। एंड नेक्स्ट कॉज है आपका जो रिस्क फैक्टर है वो है आपका long term use of the Foley's catheter. मान लो कोई पेशेंट है उसमें काफ़ी लंबे टाइम से, काफ़ी लॉन्ग टाइम से आपका कोई यूरिनरी कैथेटर लगा हुआ है, उसके थ्रू भी आपका ये डेवलप हो सकता है। एंड नेक्स्ट जो हमारा रिस्क फैक्टर है वो आपका ब्लैडर आउटलेट ऑब्स्ट्रक्शन, यानी जो ब्लैडर है, यूरिनरी जो ब्लैडर होता है उसके आसपास जो हमारा कोई ऑब्स्ट्रक्शन होता है उसके थ्रू आपका ये डेवलप हो सकता है। क्योंकि ये जब हमारा ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो उससे क्या रहेगा, हमारा जो यूरिन होता है यूरेथ्रा से आपका प्रॉपरली पास आउट नहीं हो पाएगा। इमेज में आप देख सकते हैं ये आपका नॉर्मल यूरिनरी ब्लैडर है और ये क्या है आपका, जिसमें आपका जो प्रोस्टेट ग्लैंड है बड़ा हुआ है, इसका इनलार्जमेंट हो चुका है, जिससे हमारा जो यूरेथ्रा है उसमें आपका ऑब्स्ट्रक्शन आ चुका है, जिससे हमारा यूरिन प्रॉपरली पास आउट नहीं हो पाएगा। एंड नेक्स्ट है आपका स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटी। मानो क्या होता है, जो मेल होते हैं उसकी जो टेस्टिकल्स के जो हमारे जो पास आउट होने वाली जो डक्ट्स होती हैं जिससे हमारा जो स्पर्म ट्रांसमिट होता है और जो आप पास आउट होता है उसमें हमारा कोई स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ हैं और यूरेथ्रा में, ठीक है। इसके अलावा जो अदर जो पार्ट्स होते हैं स्ट्रक्चरल एबनॉर्मलिटीज़ होंगी उसके थ्रू भी आपका ये चीज़ हमारा डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट है आपका lack of immunization with the M M R vaccine. मान लो कोई पेशेंट है उसमें हमारा जो मम्स के रिगार्डिंग और जो एम एम आर वैक्सीन है वो नहीं किया गया है तो उसमें ये हमारा डेवलप हो सकता है। एंड नेक्स्ट है आपका history of auto immune disease. मान लो कोई पेशेंट है और उसमें हमारे जो ऑटो इम्यून डिजीज़ है उसकी हमारी प्रॉब्लम पहले से है, तो उसमें भी हमारा जो orchitis है वो डेवलप हो सकता है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं आपका इटियोलॉजी, यानी जो हमारे जो orchitis है इसके जो कॉजेज़ हैं, कैसे कैसे हमारा जो orchitis है डेवलप होता है, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो जो फर्स्ट जो हमारा कॉज है, ठीक है, वो है आपका मम्स कॉज आइसोलेटेड orchitis. मान लो कोई पेशेंट है उसको मम्स है, उसके थ्रू पेशेंट को आइसोलेटेड orchitis डेवलप हो सकता है। एंड People who engage in high risk sexual behaviour may be more likely to develop orchitis. और बाय द वे कोई पेशेंट है, कोई पर्सन है, वो हमारे हाई सेक्सुअल बिहेवियर में इंगेज्ड है तो उसमें भी ये आपका डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट है आपका high risk sexual behaviour such as sexual intercourse without condom. मान लो कोई पेशेंट है, ठीक है, वो किसी के साथ हमारा क्या कर रहा है, सेक्सुअल एक्टिविटी कर रहा है, इंटरकोर्स कर रहा है विदाउट कॉन्डोम, हो सकता है सामने वाले पर्सन को कोई इन्फेक्शन हो तो उसमें ये चीज़ हमारा डेवलप हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा हिस्ट्री ऑफ एस टी आई यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। अगर किसी पर्सन की हिस्ट्री है सेक्सुअल ट्रांस इन्फेक्शन की तो उसमें डेवलप हो सकता है। एंड नेक्स्ट है हमारा जो पार्टनर हु है, who has an S T I, by the कोई हमारा जो पार्टनर होता है उसको एस टी आई है, ठीक है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, तो उसमें भी ये आपका डेवलप हो सकता है कि जो हमारा पार्टनर है बाय द वे उससे हम कोई इंटरकोर्स करते हैं तो उसमें जो बैक्टीरिया जो वायरसेस होते हैं उसके थ्रू वो जो अदर पर्सन होता है उसमें ये ट्रांसमिट हो सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, अब बात करते हैं कंजेनिटल यूरिनरी ट्रैक्ट एबनॉर्मलिटीज़, यानी कोई पर्सन है, कोई पेशेंट है, उसमें कंजेनिटली यानी आपका कंजेनिटल मतलब होता है आपका बाई बर्थ, बाई बर्थ आपका जो यूरिनरी ट्रैक्ट है उसमें एबनॉर्मलिटीज प्रेजेंट है, जिससे बार बार इन्फेक्शन डेवलप हो रहा है, तो उसके थ्रू भी ये आपका डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट है आपका वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन। मान लो कोई पेशेंट है उसको बार बार वायरल इन्फेक्शन हो रहा है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, उसके थ्रू आपका डेवलप हो सकता है। हम बात करें तो जो वायरल इन्फेक्शन होता है it is mostly cause by Coxsackie virus and infectious mononucleosis and varicella and echovirus. ये जो वायरस है इनके थ्रू आपका ये डेवलप हो सकता है। अब बात करें जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, इसमें जो बैक्टीरियाज होते हैं जिसके द्वारा आपका orchitis डेवलप होता है, उसमें जो बैक्टीरियाज होते हैं वो होता है आपका नाइजीरिया गोनोरिया, क्लेमाइडिया आपका होता है, जैसे आपका E coli, Klebsiella pneumoniae and Pseudomonas aeruginosa and Staphylococcus और स्ट्रेप्टोकोकस स्पीसीज। इन बैक्टीरिया के द्वारा भी आपका जो orchitis है वो डेवलप हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, ठीक है। जैसे जैसे आपको पता है जो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन होता है इसको हम क्या बोलते हैं, साइन एंड सिम्टम्स, यानी जो हमारे डिजीज है इसमें कौन कौन से हमारे साइन एंड सिम्टम्स हमको शो होंगे। तो फर्स्टली है टेस्टिकुलर स्वेलिंग। जो हमारे टेस्टिकल्स होते हैं, जो टेस्टिस होते हैं, जो हमारी बॉडी में दो प्रेजेंट होते हैं मेल्स में, उनमें आपका स्वेलिंग देखने को मिलेगा और जो टेस्टिस होता है उसमें रेडनेस देखने को मिलेगा। इसके अलावा जो हमारा टेस्टिस होता है वहाँ पर हमको पेन भी फील होगा and groin is the primary symptom of the orchitis, यानी जब भी हमारे जो टेस्टिस होते हैं और जो ग्रोइन एरिया होता है, जब भी इसमें पेन होता है, ये हमारा जो orchitis होता है इसका प्राइमरी सिम्टम होता है, मेन सिम्टम होता है। इसके द्वारा हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि पेशेंट को क्या है, orchitis है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका टेंडरनेस इन द स्क्रोटम, यानी जो पेशेंट होगा उसके जो स्क्रोटम एरिया होता है वहाँ आपको आपका टेंडरनेस को फील होगा और जो भी हमारा एग्जामिन करेगा वो भी हमारा टेंडरनेस फील करेगा। एंड पेनफुल यूरिनेशन, और जो पे, पेशेंट है orchitis वाला जो भी वो यूरिनेट करेगा, यूरिन पास करेगा तो उसको क्या होगा, बहुत ज़्यादा पेन होगा। और ये जो हमारा इसके लिए एक मेडिकल टर्म आता है उसको बोलते हैं आपका डिसयूरिया, ठीक है। जब भी किसी पेशेंट को हमारा पेनफुल यूरिनेशन होता है उसको हम मेडिकल टर्म डिसयूरिया बोलते हैं। तो पेशेंट में ये सिम्टम भी देखने को मिलेगा। इसके अलावा जब पेशेंट कोई इजेकुलेट करेगा पेनिस के थ्रू तो तब भी पेशेंट को पेन होगा। एंड सोलोन स्क्रोटम, और ये जो स्क्रोटम होता है इसमें पेशेंट की स्वेलिंग होगी। और जो इसमें जो स्क्रोटम होता है आप जानते होंगे जहाँ हमारे टेस्टिकल्स होते हैं, ठीक है, जो हमारे पेनिस होता है और जो टेस्टिकल्स होते हैं, जो आउट पाचिंग होती है, जो पाउच होता है जिसके अंदर टेस्टिस हमारे प्रेजेंट रहते हैं, उसको हम स्क्रोटम बोलते हैं। उसमें हमको स्वेलिंग देखने मिलेगी। एंड ब्लड इन सीमेन, और जो पेशेंट का जो सीमेन होगा उसमें ब्लड भी आपका देखने को मिलेगा। एंड एबनॉर्मल डिस्चार्ज, इसके अलावा पेशेंट का जो डिस्चार्ज होगा उसमें आपकी एबनॉर्मलिटीज देखने को मिलेगी और एबनॉर्मल हमारा कंटिन्यूसली कभी-कभी उसका डिस्चार्ज होता रहेगा, ठीक है। एंड इनलार्ज प्रोस्टेट, और जो प्रोस्टेट ग्लैंड होगा उसमें एबनॉर्मल इनलार्जमेंट भी हमको देखने को मिलेगा। And swollen lymph node in the groin, इसके अलावा जो ग्रोइन एरिया होता है पेशेंट में और जो हम लोग का होता है उसमें जो ग्रोइन एरिया हो गया उसमें जो लिम्फ नोड प्रेजेंट रहते हैं उसमें भी हमको स्वेलिंग देखने को मिलेगी। इसके अलावा पेशेंट में फीवर होगा। डियर एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जब भी किसी पेशेंट को हमारा फीवर होता है, ठीक है, उसमें हमको पेशेंट को चिल्स देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है, चिल्स होगा, साथ में पेशेंट को मैलेज भी हमको देखने के लिए मिलता है, ठीक है, मैलेज भी होता है। और एक डायाफोरेसिस, डायाफोरेसिस देखते हैं। डियर जो हमारा डायाफोरेसिस होता है उसको हम बोलते हैं आपका एबनॉर्मल एक्सेसिव स्वेटिंग, ठीक है। आपने मोस्टली नोटिस किया होगा जब किसी पेशेंट को फीवर होता है उसको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है और एबनॉर्मली उसको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग भी होती है जब वो स्लिप करता है, ठीक है। इसके अलावा टेस्टिकुलर पेन एंड टेंडर्स देखने को मिलता ही है, ठीक है, फीवर ने बात कर लिया। इसका पेशेंट को नोजिया भी फील होगा और पेशेंट को फटीग होगा और <clears throat> patient को हमारा हेडेक भी हमारा फील होगा। पेशेंट की बॉडी में कि हमारा पेन होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड पॉसिबल पेन और बर्निंग बिफोर एंड आफ्टर यूरिनेशन, और जो पेशेंट होगा जब वो यूरिन पास कर रहा होगा उससे पहले भी उसको हमारा पेन होगा और जब यूरिनेट कर लेगा आफ्टर यूरिनेशन उसको तब भी हमारा पेन फील होगा। और पिनाइल डिस्चार्ज होता है और हमारा जो सीमेन होगा उसमें ब्लड देखने मिलेगा।
नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका डायग्नोस्टिक फाइंडिंग, यानी जो इन्वेस्टिगेशंस होती हैं orchitis की, उसमें कौन कौन सी हमारी इन्वेस्टिगेशन की जाएंगी, कौन कौन सी जांचें की जाएंगी। डियर इसे याद रखिएगा, जब भी कोई पेशेंट होता है, कोई भी डिजीज़ कंडीशन होती हैं, तो हर डिजीज़ कंडीशन में पेशेंट का हिस्ट्री कलेक्शन तो हमारे साथ परफॉर्म किया जाता है, इसके अलावा फिजिकल एग्जाम से पेशेंट में परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। And history collection related to the symptoms of the orchitis and childhood infection such as mumps. और ये जो हिस्ट्री कलेक्शन होगा उसमें क्या करेंगे, जो orchitis होता है इसके सिम्टम के रिगार्डिंग हम डिस्कस करते हैं। इसके अलावा पेशेंट को चाइल्डहुड इन्फेक्शन है जैसे कि मम्स हो गया, इसके थ्रू कोई orchitis डेवलप तो नहीं हो रहा है, इसके बारे में हम पेशेंट को पूछते हैं और उसके बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारा physical examination and it helps to find out the testicular enlargement, ठीक है, induration of the testis and tenderness and erythematous scrotal skin and enlarge epididymis, ठीक है। जब भी हम फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे तो उसमें हम फाइंड आउट करेंगे कि जो हमारा जो टेस्टिकल्स है उसमें कोई इनलार्जमेंट तो नहीं हो रहा है, ठीक है, उसमें कोई इंड्रेशन तो नहीं हो रहा है, ठीक है। और जो हमारा जो स्क्रोटल की जो स्किन है, यानी जो स्क्रोटम है, उसमें कोई एरिथमेटस की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, उसको जो हम देखते हैं। इसके अलावा जो एपिडिडाइमिस होता है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है या कुछ और प्रॉब्लम तो नहीं है, वो चेक करते हैं। और साथ में पेशेंट को हम जब टच करेंगे उसकी जो स्क्रोटम वाला एरिया है तो पेशेंट पेन को, पेशेंट को फील भी होगा पेन, तो उसको हम चेक करते हैं चीज़ में। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका जो मैनेजमेंट होता है, यानी जो आपका orchitis होता है उसके ट्रीटमेंट के बारे में। फर्स्ट है आपका vaccination against mumps can prevent orchitis. जैसे जब हम जो मम्स है उसके अपोजिट में हम उसके लिए वैक्सीनेशन करेंगे पेशेंट का, तो वो हमारा जो orchitis होता है उसको प्रिवेंट कर सकता है कि जो मम्स होते हैं, जो ये प्रॉब्लम है इसके थ्रू आपका जो orchitis होता है वो डेवलप होता है। There is no cure for viral orchitis but the condition will be go away on its own. जैसे जो हमारा बाय कोई पेशेंट है उसको हमारा वायरल orchitis डेवलप हुआ है, ठीक है, इसके लिए हमारा कोई क्योर नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी क्या रहता है कि जो हमारा जो वायरल orchitis होता है ये खुद से हमारा ठीक भी हो जाता है। एंड नेक्स्ट है आपका supportive treatment such as the bed rest, hot and cold compressor, scrotal elevation. इसके अलावा हम पेशेंट को जो सपोर्टिव ट्रीटमेंट है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे पेशेंट को हम प्रॉपर बेड रेस्ट प्रोवाइड कराएंगे। इसके अलावा जो पेशेंट है उसको हम हॉट और जो कोल्ड जो एप्लीकेशंस होती हैं, कंप्रेसर्स होते हैं, वो प्रोवाइड कर सकते हैं। और जो उसका स्क्रोटल एरिया होता है उसको हमेशा एलिवेट रखना होता है। नेक्स्ट है bacterial orchitis is treated with the antibiotics. इसके अलावा जो हमारा बाय the जो orchitis है वो हमारा बैक्टीरिया के द्वारा डेवलप हुआ है तो उस पेशेंट को हम एंटीबायोटिक प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे कि आपका एग्जाम्पल है इसकी and ceftriaxone और डॉक्सीसाइक्लिन, एजिथ्रोमाइसिन, सिप्रोफ्लोक्सासिन एंड इसके अलावा हम कुछ एंटी इन्फ्लेमेटरी जो मेडिकेशंस होती हैं वो प्रोवाइड कर सकते हैं और कोल्ड पैक्स हम पेशेंट को प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, in infection, if infection cause by S T I, by the way जो आपका इन्फेक्शन है वो हमारा जो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन उसके द्वारा डेवलप हो रहा है, तो the sexual partner also should be treated. तो जो हमारा जो सेक्सुअल पार्टनर होता है उसको हमको ट्रीट करना भी ज़रूरी होता है। बाय द वे हमारा क्या है, मान लो कोई पार्टनर है जिससे हम इंटरकोर्स कर रहे हैं, उसको इन्फेक्शन है तो वो हम में भी डेवलप हो सकता है, तो उसको ट्रीट करना भी हमारा ज़रूरी होता है। जो नेक्स्ट मैनेजमेंट है वो है आपका यूज कॉन्डोम और abstain from sexual activity until all partners have complete their full course of antibiotics and symptoms free. ठीक है, मानो को हो सकता है कि जो हमारा पार्टनर है उसको एस टी आई है, उसको सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, तो उसको हमेशा ट्रीट करना है पहले, उसको हमको एंटीबायोटिक्स जो ड्रग्स होती हैं वो प्रोवाइड करनी है, और जब तक पेशेंट सिम्टम्स से फ्री नहीं होता तब तक हमको कॉन्डोम का यूज़ करना है। वैसे भी जब हम इंटरकोर्स करते हैं हमको हमेशा प्रोटेक्शन हमको यूज़ करना चाहिए। अगर बाय द पेशेंट को इन्फेक्शन है तो उस टाइम पर हमको हमेशा जो प्रोटेक्शन है वो यूज़ करना चाहिए, ताकि जो इन्फेक्शन है वो अदर पर्सन में स्प्रेड ना हो। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपका कॉम्प्लिकेशंस के बारे में। तो देखते हैं जो इसके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कौन कौन से देखने के मिल सकते हैं। फर्स्ट आपका टेस्टिकुलर एट्रोफी, यानी जो हमारे जो टेस्टिकल्स होते हैं उसमें एट्रोफी देखने को मिल सकती है, और जो आपका जो स्क्रोटल होता है या स्क्रोटम होता है उसमें आपका एब्सेस का फॉर्मेशन हो सकता है। इसके अलावा जो पेशेंट होता है उसमें इनफर्टिलिटी की जो कंडीशन होती है वो डेवलप भी हो सकती है। Thank you students for watching this video. Please don't forget to subscribe, like and share this video for more updates.